WHO की लेटेस्ट ब्रीफिंग अनुसार चाइना में कोरना वाइरस अब थमने लगा है कुछ दिनों से चाइना में एक भी कोरना वाइरस का नया के सामने नहीं आया और जहां 80,000 से जादा लोग संक्रमित थे जिन में से 70% की करीब लोग ठीक हो चुके हैं ये खबर चाइना के लिए भले ही अच्छी खबर हो लेकिन अब इस वाइरस ने चाइना के बाहर 120 देशों में अपना घर बना लिया है चाइना ने तो निपट लिया लेकिन अब पूरी दुनिया के नजर दुनिया के दूसरे सबसे जादा पॉपुलेशन वाले देश भारत पर है भारत में हर रोज 15 से 20 नए मामले वाइरस के सामने आ रहे हैं भारत में अभी तक ये वाइरस केवल बाहर के देशों से आए होई लोगों में मिल रहा था पर अभी देश के अंदर भी लोग आपस में संक्रमित होने लगे हैं पहले बस एक दो राज्य से ही कोरना के पेशेंट्स मिल रहे थे लेकिन अभ भारत में भी 12 राज्यों में कोरना फैल चुका है हाल ही में पूने में 2 नए केस सामने आए हैं महराष्ट और करनाटका में 3-3 नए केस पॉस्टिव टेस्ट पाए गए हैं और केरिला में 6 नए कनफर्म केस सामने आए हैं इसी के साथ भारत में कोर्णा वायरस से संक्रमित लोगों की संख्या बढ़कर 62 हो गई है। सबसे बड़ा सवाल ये उटता है कि साथ ही तो कह रहे हैं इसका कोई इलाज नहीं है और साथ ही इसके बिल्कुल उलट की साथ हजार से जादा लोग ठीक होकर वापस घर जा चुके हैं। एक्चुली बात ये हैं इसमें सिम्टोमाटिक बेस्ट सपोर्टिव थेरपी से इलाज होता है। अगर चाइना कर सकता है तो बाकी देश भी कर सकते हैं बस भारत को भी चाइना की तरफ प्रिप्रेइडनेस और टफ डिसीजन्स लेने पड़ेंगे। केंद्य सरकार और राजे सरकारों को कमर कस्नी होगी। कोरोना से अवेर रहना, जागरुक रहना ही सबसे बड़ा बचाव है। और अगर हलका सा भी संदे है तो डॉक्टर को तुरंद कंसल्ट किया जाए। पिछले कुछ दिनों में जब भी आपने किसी को कॉल किया होगा, तो कोरोना वायरस की जागरुकता के बारे में आपको रिंग टोन सुनाई दी होगी। सरकार अवेरनेस के लिए कई कदम उठा रही है, क्योंकि बहुत सारी रिूमर्स अफ़ाएं फैल रही है। आप प्लीज इनसे बचिए। जब से कोरोना नाम के रहसे में वायरस का पता चला है, तब से ही आइसोलेशन, कॉरेंटीन और कॉन्टाक्ट ट्रेसिंग जैसे शब्द भी सुनने को मिल रहे हैं। चलो इनहीं को समझाती हूँ बिलकुल आसान भाशा में। जैसा कि मैंने पहले बताया, कोरोना वायरस का कोई एंडिडॉट तो मिला नहीं अभी तक, कि इंजेक्शन या फिर वाक्सिन लगवाओ और ठीक हो जाओ। अभी के लिए सारजनिक स्वास्ते की पारंपरिक तरीके, आइसोलेशन, कॉरेंटीन और कॉन्टाक्ट ट्रेसिं ये हमारे देश में सालों से करते आ रहे हैं, जब भी किसी को चिकन पॉक्स हो जाए, या बोलो तो माता निकल जाए, सबसे पहले उस पेशन को अलग कमरे में रखा जाता है, यानि कि आईसोलेशन में रखा जाता है, यही चीज कोरोना वाईरस के केस में भी फॉलो की जा अब बताते हूं कि क्वारंटीन क्या है अगर कोई भी इंसान वाइरस से संक्रमित देश या जगों से आया हो तो उसको 14 दिनों तक अलग जगा रखा जाता है ऐसा इसलिए क्योंकि कोरोना वाइरस के सिम्टम्स को सामने आने में 14 दिनों तक का समय लगता है आपने सुना प्रसाने किसी भी इंसान को 14 दिनों तक बाहर नहीं निकलने दिया गया था अब बात करते हैं कि कोंटाक्ट ट्रेसिंग क्या है कोरोना वाइरस से संक्रमित होने के बाद वह पेशंट बाकि कितनी लोगों कोंटाक्ट में आया होगा जिससे खत्रा है कि उनमें भी कोरोना वाइरस से संक्रमन्ट हो गया होगा उन सभी लोगों को ढूंडने की प्रोसेस को कंटाक्ट ट्रेसिंग कहा जाता है याद है आपको दुबई से आया वो सौफवेर इंजीनियर जिसने बेंगलोर से हैदराबाद बस में ट्राविल किया था सरकार ने उस बस में सफर करने वा जो लोग मेरे चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब किये बिना मत जाना प्लीज तो चलो मिलते हैं मेरी अगली वीडियो में